हलो हाई फूड़ीज मैं कवीता स्वासंपन में आपका स्वागत करती हूं आज हम स्वासंपन में बनाएंगे स्वासेज में सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली टेमेटो सॉस जिसको कि घरों में बहुत असानी से बना जाता है और सब अपने अपने तरीके से बहुत तो इसके लिए चाहिए हमें सबसे पहले 1,5 किलो टमाटर जिसको कि आप रफली चॉप कर लीजिए और थोड़े सी डालिए 8-10 लसिन की कलिया और उसमें एक प्यास डालिए और थोड़े सी काली मिर्च 2-4 लॉंग और एक इंच डाल चीनी का टुकड़ा डालिए और डाल और फिर इसको पहले दो मिनट ढखना लगाकर हाई फ्लेम पर और फिर उसे सिम करके जब तक टमाटर गल ना जाए अच्छे तरीके से जब तक उसे पकाईए एक अच्छी टेमेटो सॉस बनाने के लिए हमें आधे हाइब्रिड टमाटर और आधे हमें देसी टमाटर लेने आज हम जो सॉस बनाएंगे उसमें हम कोई भी फूड कलर और बीड रूट आधी कोई ऐसी चीज नहीं डालेंगे फिर भी हमारी सॉस का कलर एकदम बजार जैसी सॉस के कलर जैसा आएगा देखिए जो इसमें इतना पानी नजर आ रहा है यह सब हमारे जो देसी टमाटर है उसकी वज़े से आ रहा है इसलिए देसी टमाटर डालना इसमें बहुत जरूरी है अभी इसे और ढखकर हमें पकाना है देखिए इसमें और पानी आ गया है और यही पानी हमारी सॉस को एक अच्छा टेक्स्चर और अच्छा टेस्ट देने का काम करेगा अभी इसे हमें कम से कम आधा गंटा और पकाना है जब तक हमारे टमाटर बिलकुल अच्छे से गल ना जाए और पानी एकदम कम हो जाए जब तक हमें इसे पकाते रहना है जिस तरीके से मैं आपको यह दिखा रही हूं आपको भी वैसे ही इसे बार-बार चेक करते रहना है और जैसे ही हमार तमाटर अच्छे से गल जाएं आपको गैस बंद कर देनी है और जो इसमें ये हमने खड़े मसाले डाले थे उन्हें आप जितना हो सके निकाल लीजिए क्योंकि बच्चों को इनका टेश बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा और सौसम जाधा तर बच्चों के लिए ही बनात क्योंकि मेरे बच्चे अध्रक खाना पसंद नहीं करते इसमें आप डेड़ से दो इंच का अध्रक का टुकड़ा डालिए तो इसका टेस्ट और भी अच्छा आएगा अब आप उसी कढ़ाई पर एक चन्नी रखकर और सारी सौस को इस तरीकी से चान लीजिए चानने से इ कि में इसमें सरिफ बीज औ सिलके हैं और हमारी स्चारी नेचे आ गई है कि इस टाइम हमारी साथ कर हमारे को सेम ऐसा ही चाहिए लेकिन अभी हम इसमें एक कप डालेंगे हम चीनी चीनी गरम होकर जैसे जैसी पिग लेगी वैसे वैसे हमारी सॉस थोड़ी पतली होती चिली जाएगी अब हम होट एं सुइट सॉस बना रहे हैं तो इसमें हमें एक टी स्पून रेट चिली के लिए हमें इसमें डालना होगा एक कप वाइट विनेगर और विनेगर डालने के बाद आप इसको इतनी देर पकाईए कि इसकी कंसेस्टेंसी बिल्कुल सॉस जैसे जब तक ना आ जाए होट एंड सुट सॉस वैसे जो नॉर्मल सोस होती है उससे थोड़ी सी इसकी कंसेस करना बहुत जरूर यह देखिए इस तरीके से अगर नीचे की तरफ गिर रही है तो इसका मतलब यह अभी और पके देखिए हमने इसमें कुछ भी नहीं डाला है फिर भी हमारी सॉस का कलर कितना अच्छा आया है अब हमेंसे एक बर और टेस्ट करेंगे देखिए अब यह ठीक है और यह नीचे की तरफ नहीं गिर रही है इसका मतलब हमारी सॉस बिलकुल बनकर तयार है अब आप इसे किसी भी काच की इस तरीके की बोतल हो जिसे आप बिलकुल सुखा कर इसमें बिलकुल पानी ना हो और यह इस तरीके के कीप लगा कर इसे बिलकुल ठंडा होने के बाद ऐसी बोतल में भरकर आप रख दीजिए यह 8 से 10 अपते बिल्कुल भी खराब नहीं होगी इस तरीके से अगर आप सॉस बनाएंगे तो बच्चे तो क्या बड़े भी पैचान नहीं पाएंगी कि आपने बनाई यह सॉस या आप बजार से लेकर आएं तो प्लीज एक करकर बताईए और आगे मुझे आपके लिए किसके स्टीच की रेस्पी बनानी है आप यह भी मुझे बताईए बाबाई